Prime TV, सच साहस सरोकार।
नमस्कार, मैं हूं मयूरी श्रीवास्तव। आप देख रहे हैं prime TV. यूपी उपचुनाव से लेकर इस वक्त की बड़ी खबर सामने आ रही है। मैनपुरी उपचुनाव के लिए सपा ने ऐलान कर दिया है। बड़ी खबर आपको बता रहे हैं। सपा ने अपने प्रत्याशी घोषित किए हैं। बड़ी खबर आपको बता रहे हैं। अखिलेश ने पत्नी डिंपल यादव को प्रत्याशी बनाया है। बड़ी खबर आपको बता रहे हैं। मुलायम सिंह के निधन के बाद खाली हुई थी सीट। मैनपुरी उपचुनाव के लिए सपा ने ऐलान किया है। बड़ी खबर आपको बता रहे हैं। सपा ने प्रत्याशी घोषित कर दिया है। अखिलेश ने पत्नी डिंपल यादव को प्रत्याशी बनाया है। मुलायम सिंह के निधन के बाद खाली हुई थी सीट, जिसके बाद अखिलेश यादव ने अपनी पत्नी डिंपल यादव को प्रत्याशी बनाया है। इस खबर पर ज्यादा जानकारी के लिए हमारे संवाददाता गौरव हमसे जुड़ेंगे। गौरव, मैनपुरी उपचुनाव के लिए सपा ने ऐलान कर दिया है। अखिलेश यादव ने अपनी पत्नी डिंपल यादव को प्रत्याशी बनाया है।
बिल्कुल मयूरी, यहाँ पर बेहतर कदम में मानेंगे जो भी बोलेंगे, क्योंकि हम देख रहे थे कि मुलायम सिंह यादव निधन पर सीट खाली।
संवैधानिक प्रक्रिया है जिसके तहत जहाँ कोई अगर सीट रिक्त होती है तो वहाँ पर 6 महीने के अंदर चुनाव कराने होते हैं और चुनाव आयोग ने इस पर स्वतंत्र रूप से व्यवस्था दिखाते हुए इस पर चुनाव कराने की घोषणा की और इस पर अखिलेश यादव ने भी बहुत अच्छा कदम यहाँ पर उठाया है और यहाँ पर डिंपल यादव को उम्मीदवार बनाया है।
जी जी
आने वाले समय में क्या प्रभाव पड़ने वाला है, क्योंकि सुभाषपा ने भी यहाँ पर रमाकांत कश्यप को प्रत्याशी बनाकर उतारा है, बीजेपी का भी प्रत्याशी घोषणा होनी बाकी है, प्रसपा का क्या कदम है वो भी एक बड़ी बात, रोचक बात होगी। पर फिलहाल एक यहाँ पर क्योंकि सहानुभूति वोट निश्चित रूप से यहाँ पर समाजवादी पार्टी को मिलने की पूरी पूरी संभावना है, पर बीजेपी भी यहाँ पर पूरा प्रयास करेगी। क्योंकि अब तक हम बात करें तो बीजेपी मैनपुरी का और रामपुर का जो दुर्ग है सपा का वो अब तक भेद नहीं पाई है और निश्चित रूप से बीजेपी का प्रयास भी ऐसा रहेगा कि ऐसे कैंडिडेट को उतारा जाए जो सपा के कैंडिडेट को, प्रत्याशी को पूर्ण टक्कर दे सके। और यहाँ पर डिंपल यादव उतारा है, कन्नौज से पूर्व सांसद भी रही हैं और अखिलेश यादव की समाजवादी पार्टी के राष्ट्रीय प्रमुख अध्यक्ष भी हैं, प्रमुख भी हैं, तो उनकी पत्नी है। और यहाँ पर निश्चित रूप से यहाँ पर हम समाजवादी पार्टी का बेहतर स्ट्रोक बोले, मास्टर स्ट्रोक बोलेंगे कि यहाँ पर उन्होंने महिला उम्मीदवार उतारा है और क्योंकि मुलायम सिंह यादव की बहू है और निश्चित रूप से यहाँ पर सहानुभूति वोट की भी उम्मीद पूरी पूरी रहेगी।
जी
और खासतौर पर यहाँ पर एक बच्चे परिवार का कोई सदस्य लड़ता है तो पब्लिक में एक मैसेज जाता है कि हाँ उन्हीं परिवार के सदस्य को अभी हमने देखा था गोला गोकर्णनाथ में भी जहाँ पर अरविंद गिरी का निधन हुआ था और उनके पुत्र अमन गिरी को चुनाव लड़ाया गया था, उन्होंने ऐतिहासिक जीत वहां दर्ज की थी। 34,000 वोट से उन्होंने सपा के विनय तिवारी को हराया था। निश्चित रूप से यहाँ पर लाभ सपा को मिल सकता है और इसी के चलते अखिलेश यादव ने यहाँ पर अपनी पत्नी डिंपल यादव को प्रत्याशी बनाया है और यहाँ पर सुभाषपा ने रमाकांत कश्यप को प्रत्याशी बनाया था और बीजेपी फिलहाल अभी उम्मीद बाकी बीजेपी किसको प्रत्याशी बनाती है ये रोचक होगा।
जी
पर यार यहाँ पर महत्वपूर्ण बात यह भी है मयूरी की प्रसपा से किसको प्रत्याशी बनाया जाता है, हो सकता है प्रसपा चुनाव लड़े या ना लड़े, या हो सकता है सपोर्ट करे, करती है कि नहीं करती।
जी
हालांकि अखिलेश शिवपाल सिंह यादव अपने बयानों से यह जाहिर कर चुके हैं, कहीं ना कहीं चीज अभी भी बरकरार है और जो खाई उनकी और अखिलेश जी के बीच में है वो अभी पट नहीं पाई है।
जी गौरव, मैनपुरी से डिंपल यादव को प्रत्याशी बनाया गया है, तो इससे कितना फायदा मिलने वाला है सपा को और कितनी बड़ी चुनौती है मैनपुरी सीट को बचाए रखना?
देखिए, अगर हम इस फायदे को कहें तो मैं इसको आपको 5 कारणों में इसको बता सकता हूँ। एक तो महिला उम्मीदवार है, इसके पहले वो कन्नौज से सांसद रह चुकी है, दो बात होगी। इसके तीसरी बात, मुलायम सिंह यादव का निधन हुआ था, उनकी बहू है, तीसरा यहाँ लाभ मिलेगा। अखिलेश यादव की पत्नी है, चौथा लाभ मिलेगा। और निश्चित रूप से यहाँ पर हम देख रहे हैं कि जो सत्ता है वो प्रयास करती है कि हम उपचुनाव को जीते, पर यहाँ पर चूंकि मैनपुरी का जो अभी तक दुर्ग है वो अभी तक भारतीय जनता पार्टी जीत नहीं पाई है, वहां पर अभी तक परचम नहीं लहरा पाई है। कहीं ना कहीं यहाँ पर सपा को लाभ मिल सकता है। फिलहाल बीजेपी किसको उतारती है, चुनाव कैसा होगा वो आने वाले समय में स्पष्ट हो जाएगा। पर निश्चित रूप से बीजेपी जिस तरह से हर चुनाव को बड़ी संजीदगी और गंभीरता से लड़ती है, तो मेरे ख्याल से यहाँ पर भी बेहतर प्रत्याशी बीजेपी उतारेगी और यहाँ पर समाजवादी पार्टी की डिंपल यादव को कड़ी टक्कर मिलेगी। और साथ ही साथ यहाँ पर रमाकांत कश्यप को उतारकर सुभाषपा ने भी एक जो खेल है वो अलग कर दिया है।
जी
समीकरण क्या होंगे, परिणाम क्या होगा वो वक्त बताएगा। पर एक बात तो साफ है, मैनपुरी में इस वक्त जो मुकाबला है वो दिलचस्प होने वाला है।
जी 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 गौरव, उम्मीदवार का घोषित कर दिया है सपा ने, तो अब क्या लगता है बीजेपी किन चेहरों पर दांव खेल सकती है?
बीजेपी तमाम नाम चर्चा में थे, हालांकि अभी तक कोई पुष्टि नहीं हुई है। बैठक कल भी कोर ग्रुप की बैठक हुई थी मुख्यमंत्री के आवास पर, उसमें भी कुछ फैसला अभी तक नहीं लिया गया है। हो सकता है आज या कल में बीजेपी भी अपने नाम का ऐलान कर दे। पर यहाँ पर शाक्य बिरादरी से किसी को रखा जा सकता है। अपर्णा यादव के नाम की भी चर्चा चल रही थी कि भाजपा में शामिल हुई थी। तो निश्चित रूप से यहाँ पर बीजेपी किसको उतारती है, फिलहाल मुकाबला दिलचस्प रहेगा। और निश्चित रूप से यहाँ बीजेपी भी चाहेगी कि मैनपुरी के दुर्ग को घेरा जाए और वहां पर बीजेपी का परचम लहरा सके।
जी जी धन्यवाद गौरव तमाम जानकारियों के लिए। मैनपुरी उपचुनाव के लिए सपा ने ऐलान कर दिया है, बड़ी खबर आपको बता रहे हैं। सपा ने प्रत्याशी घोषित किया है। अखिलेश ने पत्नी डिंपल यादव को प्रत्याशी बनाया है, बड़ी खबर आपको बता रहे हैं। मुलायम सिंह के निधन के बाद खाली हुई थी सीट, जिसके बाद अखिलेश यादव ने डिंपल यादव को उम्मीदवार बनाया है। मैनपुरी उपचुनाव के लिए सपा ने ऐलान कर दिया है। सपा ने प्रत्याशी घोषित किया। अखिलेश ने पत्नी डिंपल यादव को प्रत्याशी बनाया है। मुलायम सिंह के निधन के बाद खाली हुई थी सीट। मैनपुरी उपचुनाव के लिए सपा ने ऐलान किया है। सपा ने अपने प्रत्याशी घोषित किए हैं।
अखिलेश ने पत्नी डिंपल यादव को प्रत्याशी बनाया। मुलायम सिंह के निधन के बाद खाली हुई थी सीट। मैनपुरी उपचुनाव के लिए सपा ने ऐलान कर दिया है। सपा ने प्रत्याशी घोषित किया। अखिलेश ने पत्नी डिंपल यादव को प्रत्याशी बनाया है। मैनपुरी उपचुनाव के लिए नामांकन प्रक्रिया शुरू हो गई है। 17 नवंबर तक नामांकन होंगे। 5 दिसंबर को मतदान होगा। 8 दिसंबर को मतगणना होगी। सपा ने डिंपल यादव को प्रत्याशी बनाया है। मैनपुरी लोकसभा सीट के उपचुनाव में समाजवादी पार्टी के प्रत्याशी के नाम का ऐलान कर दिया है। सपा के राष्ट्रीय अध्यक्ष अखिलेश यादव की पत्नी डिंपल यादव को प्रत्याशी बनाया गया है। सपा ने गुरुवार को उनके नाम की घोषणा कर दी है। बता दें कि सपा संरक्षक मुलायम सिंह यादव के निधन के बाद मैनपुरी सीट पर उपचुनाव होने जा रहा है। इसके लिए नामांकन प्रक्रिया शुरू हो गई है। बता दें, समाजवादी पार्टी मैनपुरी से उम्मीदवार के तौर पर डिंपल यादव के अलावा तेज प्रताप यादव और धर्मेंद्र यादव के नाम पर विचार कर रही थी, लेकिन आज डिंपल यादव के नाम पर मुहर लग गई है। डिंपल इससे पहले कन्नौज से सांसद रह चुकी हैं। फिरोजाबाद से भी चुनाव लड़ी थी, लेकिन हार का सामना करना पड़ा था। डिंपल यादव के नाम का संचालन खुद पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष अखिलेश यादव करेंगे। अगर हम डिंपल यादव के सियासी सफर के बारे में बात करें तो पूर्व मुख्यमंत्री अखिलेश यादव की पत्नी डिंपल यादव का राजनीतिक करियर उतार चढ़ाव से भरा रहा है। डिंपल अपना पहला चुनाव हार गई थी, लेकिन इसके बाद भी उन्होंने अपना आत्मविश्वास बनाए रखा। उनके भाषणों पर शालीनता साफ दिखती है। यही वजह है कि वह कम समय में ही लोगों के दिलों पर उतरती चली गईं। वर्ष 2009 के लोकसभा चुनाव में अखिलेश यादव ने उत्तर प्रदेश की दो सीटों फिरोजाबाद और कन्नौज से चुनाव लड़ा। बाद में अखिलेश ने फिरोजाबाद सीट छोड़ दी थी। उपचुनाव में डिंपल को वहां से उम्मीदवार बनाया था, लेकिन डिंपल कांग्रेसी नेता राज बब्बर से चुनाव हार गई थी।
बता दें, मैनपुरी लोकसभा सीट के उपचुनाव में समाजवादी पार्टी ने प्रत्याशी के नाम का ऐलान कर दिया है। सपा के राष्ट्रीय अध्यक्ष अखिलेश यादव की पत्नी डिंपल यादव को प्रत्याशी बनाया गया है। सपा ने उनके नाम की घोषणा कर दी है। बता दें कि सपा संरक्षक मुलायम सिंह यादव के निधन के बाद मैनपुरी सीट पर उपचुनाव होने जा रहा है। इसके लिए नामांकन प्रक्रिया शुरू हो गई है। समाजवादी पार्टी मैनपुरी से उम्मीदवार के तौर पर डिंपल यादव के अलावा तेज प्रताप यादव और धर्मेंद्र यादव के नाम पर विचार कर रही थी, लेकिन आज डिंपल यादव के नाम पर मुहर लग गई है। डिंपल इससे पहले कन्नौज से सांसद रह चुकी हैं, फिरोजाबाद से भी चुनाव लड़ी थी, लेकिन हार का सामना करना पड़ा था। अब डिंपल यादव की आगे बहुत बड़ी चुनौती है मैनपुरी सीट पर चुनाव लड़ना। डिंपल यादव के चुनाव का संचालन खुद पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष अखिलेश यादव करेंगे। बता दें, मैनपुरी उपचुनाव में सुहेलदेव भारतीय जनता पार्टी सुबसपा ने भी ताल ठोकी है। पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष और कैबिनेट मंत्री ओम प्रकाश राजभर ने सुबसपा प्रत्याशी का ऐलान किया था। उन्होंने मैनपुरी उपचुनाव में रमाकांत कश्यप को प्रत्याशी बनाया है। वहीं अब सपा ने भी अपना प्रत्याशी घोषित कर दिया है, जहां अखिलेश यादव ने अपनी पत्नी डिंपल यादव को उम्मीदवार बनाया है। समाजवादी पार्टी मैनपुरी से उम्मीदवार के तौर पर डिंपल यादव के अलावा तेज प्रताप यादव और धर्मेंद्र यादव के नाम पर विचार कर रही थी, लेकिन आज डिंपल यादव के नाम पर मुहर लग गई है। बता दें, पूर्व मुख्यमंत्री अखिलेश यादव की पत्नी डिंपल यादव का राजनीतिक करियर उतार चढ़ाव से भरा रहा है। डिंपल अपना पहला चुनाव हार गई थी, लेकिन उनके बाद भी उन्होंने अपना आत्मविश्वास बनाए रखा। उसके भाषणों में शालीनता साफ दिखती है। यही वजह है कि वह कम समय में ही लोगों के दिलों पर उतरती चली गई। वर्ष 2009 के लोकसभा चुनाव में अखिलेश यादव ने उत्तर प्रदेश की 2 सीटों पर फिरोजाबाद और कन्नौज से चुनाव लड़ा। बाद में हमारे साथ नितिन सिंह यादव प्रवक्ता सपा जुड़ चुके हैं। सपा ने मैनपुरी से अपने उम्मीदवार के नाम की घोषित कर दिया है, जिसमें डिंपल यादव का नाम सामने आया है।
हेलो
जी, आपकी आवाज आ रही है। मैनपुरी उपचुनाव के लिए सपा ने प्रत्याशी का नाम घोषित कर दिया है।
जी जी जी, पूछिए पूछिए, क्या कह रहे हैं?
समाजवादी पार्टी ने उम्मीदवार का नाम घोषित कर दिया है मैनपुरी की सीट के लिए, इस पर क्या कहना चाहेंगे?
रूप से समाजवादी पार्टी ने जो प्रत्याशी घोषित किया है उनका जोरदार स्वागत पार्टी के कार्यकर्ता कर रहे हैं और भारी बहुमत से चुनाव जीत करके आएंगी और माननीय नेताजी का नाम रोशन करने का काम आदरणीय अखिलेश यादव जी के नेतृत्व में डिंपल जी करेंगी और महिलाओं की एक बुलंद आवाज को पार्लियामेंट में सशक्त करने का काम करेंगी। उनको आपके चैनल के माध्यम से पार्टी के कार्यकर्ताओं की ओर से ढेर सारी शुभकामनाएं।
डिंपल यादव को प्रत्याशी बनाया गया है, इससे क्या कुछ फायदा मिलेगा सपा को?
देखिए, डिंपल यादव जी को प्रत्याशी बनाया जाना ये निश्चित रूप से नेताजी को विरासत को संभालने की बात है।
जी
आदरणीय अखिलेश यादव जी उनके मूल रूप से विरासत के मालिक हैं, क्योंकि वो नेता विरोधी दल हैं इस नाते, और वो पहले भी सांसद रह करके पार्लियामेंट में पार्टी का अच्छा प्रतिनिधित्व कर चुकी हैं, इसलिए उनका प्रत्याशी बनाया जाना उनसे उपयुक्त कोई कैंडिडेट हो भी नहीं सकता था, जो आदरणीय अखिलेश यादव जी और नेताजी के सबसे विश्वास पात्र लोगों में और नेताजी का नाम पार्लियामेंट के अंदर रोशन करने का काम आदरणीय अखिलेश यादव जी और डिंपल यादव जी से अच्छा कोई नहीं कर सकता था।
जी
तो ये राजनीतिक परिस्थितियां हैं जिसकी वजह से नेताजी, क्योंकि आदरणीय अखिलेश यादव जी नेता विरोधी दल हैं मौजूदा समय में, इसलिए डिंपल यादव जी का प्रत्याशी चयनित होना सबसे उत्तम निर्णय है और इसका स्वागत किया जाना चाहिए। पार्टी के कार्यकर्ताओं ने स्वागत किया है और निश्चित रूप से भारी बहुमत के साथ सारे रिकॉर्डों को तोड़ते हुए डिंपल यादव जी विजयी होंगे।
कितनी बड़ी चुनौती मानते हैं सपा के लिए मैनपुरी सीट को बचाए रखना?
मयूरी जी, मैनपुरी में कोई चुनौती नहीं है।
जी
भारतीय जनता पार्टी अपना कैंडिडेट देने में भी कतरा रही है। वो तो यहीं से घर से ही कोई डमी कैंडिडेट तलाश रहे हैं कि कहीं कोई ऐसी स्थिति बन जाए कि कोई डमी कैंडिडेट दे दिया जाए।
जी
अन्य दल तो कैंडिडेट देंगे ही नहीं। नेताजी का इतना बड़ा कद था, उनका इतना सम्मान था, निश्चित रूप से बहुत भारी जीत होने जा रही है।
जी, धन्यवाद नितेंद्र जी आपका।
धन्यवाद।
मैनपुरी उपचुनाव के लिए सपा ने ऐलान कर दिया है। सपा ने अपने प्रत्याशी का नाम घोषित किया है। मैनपुरी उपचुनाव सपा ने डिंपल यादव को उम्मीदवार बनाया है। अखिलेश यादव ने पत्नी डिंपल यादव को प्रत्याशी बनाया है। मुलायम सिंह के निधन के बाद खाली हुई थी सीट, जिसके बाद प्रत्याशी का नाम घोषित किया गया है। बता दें, नामांकन की प्रक्रिया शुरू हो चुकी है। मैनपुरी उपचुनाव के लिए सपा ने ऐलान कर दिया है। मैनपुरी लोकसभा सीट के उपचुनाव में समाजवादी पार्टी के प्रत्याशी के नाम का ऐलान कर दिया है। सपा के राष्ट्रीय अध्यक्ष अखिलेश यादव की पत्नी डिंपल यादव को प्रत्याशी बनाया गया है। सपा ने गुरुवार को उनके नाम की घोषणा कर दी है। बता दें कि सपा संरक्षक मुलायम सिंह यादव के निधन के बाद मैनपुरी सीट पर उपचुनाव होने जा रहा है। इसके लिए नामांकन प्रक्रिया शुरू हो गई है। फिलहाल रुकते हैं छोटे से ब्रेक के लिए, बने रहिए prime tv के साथ।
कुछ भाव पुष्प।
आप देख रहे हैं प्राइम।